Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं बहुत ही प्यारा सा डबल कलर में पैटर्न लेके आई हूँ। देखिएगा फ्रेंड्स, ये पैटर्न हमारा इस तरीके से दिखाई देता है। बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है। इस डिज़ाइन को आप बच्चों के स्वेटर में, Cardigan में, कोटी में, Jacket में, जेंट्स स्वेटर में, कैप में कहीं भी अप्लाई करिएगा फ्रेंड्स, बन के बहुत सुंदर दिखाई देता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम इसी पैटर्न को बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें फोर के मल्टीपल प्लस वन करके फंदे लेने होंगे। तो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी वन फंदे लिए हुए हैं। सबसे पहले आप चार फंदे ले लीजिएगा, फिर से चार, फिर से चार करते करते और लास्ट में एक फंदा हमने एक्स्ट्रा लेना है। तो यहाँ निडल पे मेरे इक्कीस फंदे हैं। तो फ्रेंड्स, ये पैटर्न हमारा चार लाइन का है, लेकिन आठ लाइनों में बन के कंप्लीट होगा। सबसे पहले आप बॉर्डर बना लीजिएगा। बॉर्डर बनाने के बाद सीधी तरफ से हमारा पैटर्न शुरू होगा। पहली सिलाई हमने बेस कलर से बनानी है, यानी कि जिससे हमने बॉर्डर बनाया है उसी कलर से हम फर्स्ट रो को बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन की फर्स्ट रो सीधी साइड। स्टार्टिंग बहुत ध्यान से देखिएगा। पहले फंदे को नेट वाइज स्लिप करेंगे और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। अब स्टार्टिंग में हमारे दो फंदे हो गए हैं। अब यहाँ से पैटर्न हमारा शुरू होगा। चार फंदे में हम डिज़ाइन बनाएंगे। ये जो हमारा आगे का फंदा है, इस एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाने हैं। सबसे पहले इस फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर से इसी फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे हमारे एक फंदे से तीन फंदे बन गए हैं। बाद में इस फंदे को ऐसे निकाल देंगे, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। शुरू के दो फंदे छोड़ के यही चार फंदे पूरी रो में दोहराने हैं। पहले हमने एक फंदे से तीन फंदे बनाए थे, फिर हमने तीन फंदे सीधे बुने हैं। यहाँ पे एक फंदे से हम तीन फंदे बनाएंगे। पहले इस फंदे को सीधा बुनेंगे, एक फंदा बन गया है, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर से इसी फंदे को हम सीधा बुनेंगे। बीच में देखिएगा, बल पड़ने से एक फंदा यहाँ पे हमारा बढ़ गया है, तो यहाँ पे हमारे फिर से तीन फंदे हो गए हैं। बाद में इस फंदे को ऐसे निकाल देंगे, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। फिर एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर इसी फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर एक फंदे से हम तीन फंदे बनाएंगे। पहले इस फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर से इसी फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। यहाँ पे एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाने हैं। सबसे पहले इस फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर से इसी फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे हमारे तीन फंदे बन गए हैं। लास्ट में हमारे पास दो फंदे बचे हैं।
दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। स्टार्टिंग में भी दो फंदे हमारे सीधे हैं और लास्ट में भी दो फंदे हमारे सीधे हैं। तो यहाँ पे डिज़ाइन के फ़र्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। तो यहाँ पे हम कलर चेंज करेंगे। यहाँ पे मैंने सेकंड कलर लगा लिया है। अब सेकंड कलर से हमने दो लाइनें बनानी है, दूसरी और तीसरी। ये चार लाइन का डिज़ाइन है, जिसमें कि पहली और चौथी सिलाई हमने बेस कलर से बनानी है। दूसरी और तीसरी सिलाई हम सेकंड कलर से बनाएँगे। ये हमारे डिज़ाइन की सेकंड रो है। शुरू के दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो। जो एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए थे, तीनों फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। इन फंदों को बुनेंगे नहीं, और जो फंदे इधर हमने सीधे बुने थे, तीनों फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन। जो एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए थे, तीनों फंदों को बिना बुने ऐसे उतार लेंगे। पूरी रो में हम ऐसे ही करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और तीन फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, और तीन फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। और फिर से हमने तीन फंदे उल्टे बुने हैं। इस धागे को ज़्यादा टाइट करके हमने नहीं बुनना है, थोड़ा सा नॉर्मल रखिएगा। फिर तीन फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। अब लास्ट में हमारे दो फंदे बचे हैं, दोनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। यहाँ पे डिज़ाइन की सेकंड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फ्रंट साइड में। ये हमारे डिज़ाइन की तीसरी सिलाई है। इस रो को फ्रेंड बहुत ध्यान से देखिएगा। तो देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे जो एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए थे, तो यहाँ पे हमारे दो फंदे बढ़ गए थे। यहाँ पे हम फंदों को बराबर करेंगे तो ये जो किनारे का फंदा है, इस फंदे के साथ मिला के दो का एक करेंगे। ये जो बीच वाला फंदा है, इसको हम स्लिप करेंगे और ये जो हमारा वाइट तीसरा फंदा है, इसको हम इस फंदे के साथ मिला के दो का एक करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले फंदे को नेट वाइज स्लिप करेंगे। अब हम दो फंदों का एक करेंगे। आगे हमारा ग्रीन फंदा है, पीछे हमारा वाइट फंदा है। दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे आगे की तरफ से और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। तो यहाँ पे हमारा एक फंदा कम हो गया है। अब ये बीच वाला फंदा है, इसको बिना बुने ऐसे उतार लेंगे। ये जो हमारा तीसरा फंदा है, यहाँ पे हमने दो फंदों का एक करना है। उससे पहले हम क्या करेंगे, फंदे को ऐसे सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे फंदा हमारा सीधा हो गया है। अब इस फंदे को और पीछे वाले फंदे को, दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। जो दो फंदे यहाँ पे हमारे बढ़ गए थे, वो फंदे यहाँ पे हमारे घट गए हैं। फिर से यहाँ पे फंदे हमारे बराबर हो गए हैं। उसके बाद एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। फिर से हमने यही करना है। बीच में जो तीन फंदे हैं, यहाँ पे दो फंदों का एक करेंगे, बीच वाले फंदे को स्लिप करेंगे, फिर दो फंदों का एक करेंगे। दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और आगे की तरफ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर एक फंदे को स्लिप करेंगे। अब यहाँ पे हमने दो फंदों का एक करना है। दो फंदों का एक करने से पहले इस फंदे को हमने सीधा करना है।
अब ये फंदा हमारा सीधा हो गया है। दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और बैक लूप से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर से हम दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और आगे की तरफ़ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। अब यहाँ पे हमने दो फंदों का एक करना है। दूसरा तरीका हमारा ये है, दोनों फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे और ये जो तीन फंदे ग्रीन हैं, आगे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। ये जो वाइट वाला फंदा है, इसको ऐसे उठाएँगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। यहाँ पे एक फंदा हमारा घट गया है। एक तरीका तो ये था और दूसरा तरीका हमारा ये है। जो तरीका आपको आसान लगता हो उस तरीके से बना लीजिएगा। एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, फिर से हमने यही करना है। आगे की तरफ़ से दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से हमने दो फंदों का एक करना है। पहले इस फंदे को सीधा कर लेंगे, फिर दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ़ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर से हम दो फंदों का एक करेंगे, आगे की तरफ़ से दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर दो फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे, फिर इस फंदे को सीधा बुनेंगे, वाइट वाले फंदे को ऐसे उठाएँगे जो हमने स्लिप किया था और इस फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। और लास्ट में एक फंदा हमारा बचा है, इसको हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ पे डिजाइन की तीसरी सिलाई बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। ये हमारे डिजाइन की फोर्थ रो है। डिजाइन की फोर्थ रो को हमने बेस कलर से बनाना है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, ये जो बीच में तीन हमारे ग्रीन फंदे दिखाई दे रहे हैं एक साथ, अब हमने क्या करना है, बीच वाले फंदे को स्लिप करेंगे, बाकी फंदों को हमने उल्टा बुनना है। शुरू के चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये हमारा बीच वाला फंदा है, इसको बिना बुने ऐसे ले लेंगे। फिर से देखिएगा फ्रेंड्स, जो एक साथ हमारे तीन ग्रीन फंदे दिखाई दे रहे हैं, बीच वाले फंदे को हमने स्लिप करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, शुरू के तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, फिर एक फंदे को स्लिप करेंगे। पूरी रो में हमने ऐसे करना है, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और एक फंदे को स्लिप करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। लास्ट में एज के फंदे को भी हम उल्टा बुन लेंगे। यहाँ पे चौथी सिलाई बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आधा डिजाइन बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। आगे की चार लाइनें हमने बनानी ऐसे ही है, पर स्टार्टिंग में हमारा चेंज हो जाएगा। ये हमारे डिजाइन की पांचवी सिलाई है। जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी ना, उसी तरीके से बनाएंगे। पांचवी सिलाई को हमने बेस कलर से बनाना है। अब यहाँ पे आपको बहुत आसानी हो जाएगी, क्योंकि चार फंदे हमने सीधे बुनने हैं। इस ग्रीन फंदे से हमने एक फंदे से तीन फंदे बनाने हैं। तो जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी बेस कलर से, पहली और चौथी सिलाई हमने बेस कलर से बनानी है, जिससे कि हमने बॉर्डर बनाया था, और दूसरी और तीसरी सिलाई हमने सेकंड कलर से बनानी है। तो ये हमारे डिज़ाइन की फिफ्थ रो है।
पहले फंदे को नेट वाइज स्लिप करेंगे और तीन फंदे सीधे बुनेंगे। अब ये टोटल हमारे चार फंदे हो गए हैं। ये जो ग्रीन फंदा दिखाई दे रहा है, इस फंदे से हमने तीन फंदे बनाने हैं। पहले इस फंदे को सीधा बुनेंगे, इस फंदे को थोड़ा लूज रखिएगा, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, फिर से इसी फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे हमारे एक फंदे से तीन फंदे बन गए हैं, बाद में इसको ऐसे निकाल देंगे। फिर से हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। फिर एक फंदे से तीन फंदे बनाएँगे, एक फंदा बन गया है, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, बल पड़ने से हमारे दो फंदे हो जाएँगे, फिर से इसी फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे हमारे तीन फंदे हो गए, बाद में इसको ऐसे निकाल देंगे। फिर से तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। फिर एक फंदे से तीन फंदे बनाएँगे। तो यहाँ पे हमारे तीन फंदे हो गए हैं, बाद में इसको ऐसे निकाल देंगे। फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर एक फंदे से तीन फंदे बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, फिर से इसी फंदे को सीधा बुन लेंगे। लास्ट में हमारे चार फंदे बचे हैं, चारों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में चार फंदे हमारे सीधे हैं और लास्ट में भी चार फंदे हमारे सीधे हैं। बीच में तो हमारे तीन तीन फंदे सीधे आएँगे। यहाँ पे डिजाइन की फिफ्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। ये हमारे डिजाइन की सिक्स रो है। शुरू के चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। बैक साइड में आके हमने कलर चेंज कर दिया है। जो हमने एक फंदे से तीन फंदे बनाए थे, तीनों फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और तीन फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और तीन फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और तीन फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। लास्ट में चार फंदे हमारे बचे हैं, चारों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। यहाँ पे डिजाइन की सिक्स रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फ्रंट साइड में। ये हमारे डिजाइन की सेवन्थ रो है। पहले फंदे को नेट वाइज स्लिप करेंगे और दो फंदे सीधे बुनेंगे। तो शुरू में हमारे तीन फंदे हो गए हैं। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, जो एक फंदे से हमारे तीन फंदे बन गए थे, दो फंदे हमने यहाँ पे घटाने हैं। तो इस फंदे को और इस वाले फंदे को, दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और आगे की तरफ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। बीच वाले फंदे को स्लिप करेंगे, फिर से हमने दो फंदों का एक करना है, उससे पहले इस फंदे को ऐसे हम सीधा करेंगे। सीधा करना हमने नहीं भूलना है। फिर दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और बैक लूप से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। तो यहाँ पे हमारे दो फंदे घट गए हैं, फंदे यहाँ पे हमारे फिर से बराबर हो गए हैं। फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे।
फिर से हम दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और आगे की तरफ़ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। और फिर से यहाँ पे हमने दो फंदों का एक करना है। दूसरा तरीका हमारा यह है, दोनों फंदों को बिना बुने ऐसे ले लेंगे, फिर इस वाले फंदे को सीधा बुनेंगे। जो फंदा हमने बिना बुने लिया था, इस वाले फंदे को ऐसे उठाएँगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। तो यहाँ पे आपको फंदा सीधा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो भी तरीका आपको सरल लगता हो उस तरीके से कर लीजिएगा। फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर से हमने दो फंदों को एक साथ ऐसे लेना है और आगे की तरफ़ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर एक फंदे को स्लिप करेंगे। फिर से हमने दो फंदों का एक करना है। सबसे पहले इस फंदे को सीधा कर लेंगे। ये फंदा और पीछे वाला फंदा, दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और बैक लूप से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर से दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर एक फंदे को स्लिप करेंगे। फिर से हम दो फंदों का एक करेंगे, उससे पहले इस फंदे को ऐसे सीधा कर लेंगे। फिर दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और बैक लूप से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। लास्ट में हमारे तीन फंदे बचे हैं, तीनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ पे डिजाइन की सेवन्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। ये हमारे डिजाइन की एट्थ रो है, इसको हम बेस कलर से बनाएँगे जिससे हमने बॉर्डर बनाया था। अब हमने क्या करना है, ये हमारा आज का फंदा है, इधर हमारे डिजाइन के फंदे हैं। बीच में जो हमारे तीन ग्रीन फंदे दिखाई दे रहे हैं, बीच वाले फंदे को स्लिप करेंगे, बाकी फंदों को हमने उल्टा बुनना है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, शुरू के दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, ये बीच वाला फंदा है, इसको बिना बुने ऐसे उतार लेंगे। तीन जो इकट्ठे फंदे दिखाई दे रहे हैं ग्रीन, बीच वाले फंदे को हमने स्लिप करना है। उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो इधर के तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन, और एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और एक फंदे को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और एक फंदे को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और एक फंदे को बिना बुने ऐसे ले लेंगे। लास्ट में दो फंदे हमारे बचे हैं, दोनों फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में भी दो फंदे हमारे उल्टे हैं और लास्ट में भी दो फंदे हमारे उल्टे हैं। तो यहाँ पे डिज़ाइन की एट्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। तो फ्रेंड्स, इसके साथ ही आठ लाइनों में डिज़ाइन भी बन के हमारा ओवर हो गया है। तो आगे आपने इन्हीं आठ लाइनों को बार बार दोहराते जाना है।
आगे आपने फिर से फ़र्स्ट रो को रिपीट करना है। वाइट कलर से बनाएँगे फ़र्स्ट रो को, दो फंदे वाइट से बुनेंगे, फिर एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाने हैं, फिर से हम तीन फंदे वाइट से बुनेंगे, फिर हम एक फंदे से तीन फंदे बनाएँगे। जैसे हमने फ़र्स्ट रो बनाई थी ना, सेम उसी तरीके से हमने बनानी है। तो फ्रेंड्स आगे आपने इन्हीं आठ लाइनों को बार बार रिपीट करते हुए जाना है। तो फ्रेंड्स जब आप इन आठ लाइनों को बार बार दोहराते जाएँगे तो डिज़ाइन बन के कुछ इस तरह नज़र आएगा। बहुत ही प्यारा और बहुत ही आसान सी बुनाई है। देखिएगा फ्रेंड्स, ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। तो फ्रेंड्स आप भी अपने मन चाहे कलर लेकर के इस पैटर्न को बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ आज का पैटर्न आपको पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स यदि वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।